हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा कक्षा नवीं का टॉपिक है ग्रामर का संवाद लेखन। इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि संवाद होता क्या है। संवाद वो है जो हम आम बोलचाल की भाषा में किससे बातचीत करते हैं, आपस में दो व्यक्ति एक दूसरे से बात कर रहे हैं उसे संवाद कहते हैं, और लेखन यानी उसको लिखना। ठीक है, तो हम इसकी परिभाषा देखते हैं या उसका अभिप्राय देखते हैं। संवाद का अभिप्राय बातचीत या वार्तालाप से है, आपसी बातचीत से है कि दो व्यक्तियों की बातचीत को ही संवाद कहा जाता है। अब जब हम संवाद लिख रहे हैं, पेपर में जब हम संवाद लिखेंगे तो उसके बारे में हमें क्या ध्यान रखने योग्य बातें हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है हमारा कि संवाद छोटे और सरल और संक्षिप्त यानी शॉर्ट रूप में लिखना होता है। ऐसा नहीं कि एक व्यक्ति जो बोल रहा है वो पाँच छः लाइन में आ रहा है, उसके बाद सेकंड कुछ और बोल रहा है तो वो पाँच छः लाइन में ना, शॉर्ट एंड स्वीट शब्दों का यूज करना है, संक्षिप्त यानी शॉर्ट। संवाद की भाषा स्पष्ट और पात्रानुकूल। अब यहाँ पे पात्रानुकूल का मतलब है टॉपिक से संबंधित होनी चाहिए, टॉपिक से अलग हटके हमें बात नहीं करनी है। और भावानुकूल यानी भाव से संबंधित, अगर हम बातचीत कर रहे हैं तो हमारे अंदर भावनाएं हैं तभी हम बातचीत कर रहे हैं, तो वो उसमें स्पष्ट दिखाई देनी चाहिए। फॉर्मेलिटी वाले शब्दों का यूज हमें नहीं करना है। जैसे हम आम बोलचाल में किससे मिलते हैं, दो मित्र आपस में बातचीत कर रहे हैं तो वो कैसे मिलते हैं, क्या बातचीत करते हैं, जो हमारे दैनिक उसमें काम आती है वो हमें यहाँ यूज करनी होती है। थर्ड है हमारा संवाद रोचक और सरल होना चाहिए। रोचक यानी इंटरेस्टिंग होना चाहिए। जब भी हम कुछ लिखें या ऐसी चीज हो तो हमें रोचक यानी पढ़ने वाला उसे बहुत ही इंटरेस्ट के साथ पढ़े, ऐसा नहीं कि फालतू की उटपटांग बातें उसमें हो, सरल होना चाहिए। ठीक है, संवादों में स्वाभाविकता और चुटकीलापन अवश्य होना चाहिए। स्वाभाविकता यानी जैसे हम डेली आम बोलचाल की भाषा में जो चीज़ यूज़ करते हैं, रोज़मर्रा में जो हमारी चीज़ें यूज़ होती हैं, वो स्वाभाविक शब्दों का यूज़ होना चाहिए। साथ ही चुटीलापन यानी चुटकी लेना या फिर कुछ अच्छे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स डालना उसके अंदर। ठीक है, नेक्स्ट है संवाद घटना और परिस्थितियों समयानुकूल होना चाहिए कि जिस टॉपिक के ऊपर हमें दिया गया है उस टॉपिक से संबंधित होना चाहिए, वो परिस्थिति वो टाइम हमें याद रखना होना चाहिए। समयानुकूल यानी बहुत लंबा लेक्चर ना बना करके बहुत ही दस पंद्रह लाइनों के बीच में उसे कंप्लीट करना होता है।
संवाद का प्रत्येक वाक्य विषय से जुड़ा होना चाहिए। संवाद यानी हम जो भी टॉपिक ले रहे हैं उससे संबंधित ही हमें बात करनी होती है। नेक्स्ट है, संवाद लिखते समय उपयुक्त विराम चिन्हों का प्रयोग भी होना चाहिए। कहाँ हमें फुल स्टॉप यानी विराम चिन्ह लगाना है, है ना, प्रश्न वाला लगाना है, कॉमा लगाना है, ये शब्द, ये सब चीजें हमें याद रखने योग्य है। पात्रों के मनोभावों को कोष्टकों में लिखना चाहिए कि वो क्या फील कर रहा है, वो खुश है, निराश है, ऐसे भावों को अलग से कोष्टक में भी लिखना होना चाहिए। उससे हमें पता चलता है कि पात्र क्या संबंधित बात क्या हो रही है, पात्र से संबंधित बात क्या हो रही है। अब संवाद लेखन से संबंधित हमारे अंदर कुछ उदाहरण है, वो हम देखते हैं कि हमने फर्स्ट क्वेश्चन लिया है या फर्स्ट हमारा उदाहरण है यात्री और बस परिचालक कि एक यात्री राहगीर और बस परिचालक यानी कंडक्टर के बीच में क्या बातचीत हो रही है। तो यात्री बोलता है, क्यों भाई ये बस कहाँ जा रही है? तो पर, बस परिचालक बोलता है, यह बस तो हरिद्वार जा रही है। यात्री कितने बजे चलेगी? बस परिचालक बोलता है, जैसे ही सवारियां पूरी हो जाएंगी बस चल पड़ेगी। यात्री बोलता है, किंतु इसके चलने का निर्धारित यानी सही समय क्या है? तो बस परिचालक बोलता है, पांच बजे। यात्री बोलता है, अरे पांच तो बज गए हैं, फिर देर क्यों हो रही है? परिचालक बोलता है, अभी बस चलने ही वाली है। यात्री बोलता है, आपको यात्रियों की सुविधाओं का भी ध्यान रखना चाहिए। बस परिचालक बोलता है, साहब गुस्सा मत कीजिए, हम भी समय पर चलना चाहते हैं, पर पूरी सवारियां तो हो जाए। यात्री थोड़ी देर बाद, अब तो बस भी भर गई है, अब किसका इंतजार कर रहे हो? बस परिचालक बोलता है, आप शांत बैठ जाइए, बस अब चलती है। ठीक है, तो इस तरह से स्वाभाविक बहुत अच्छे सिंपल सेंटेंस यूज करने हैं, विराम चिन्हों का और कोष्टक वाले शब्दों का भी ध्यान रखना है कि वो क्या फील कर रहे हैं, वो कोष्टक वाले शब्दों में आएंगे। एक डॉक्टर और रोगी के बीच संवाद। रोगी बोलता है, डॉक्टर साहब सुबह से मेरी तबीयत खराब है। डॉक्टर पूछता है, क्या हुआ? रोगी बोलता है, सारे शरीर में थकान सी महसूस हो रही है। डॉक्टर बोलता है, और कुछ खाना ठीक से खाया है कि नहीं? रोगी, ना भूख लग रही है ना काम करने में मन लग रहा है। डॉक्टर बोलता है, तुम्हें बुखार है। अच्छा तुम्हारा बुखार कितना है अभी देखकर बताता हूँ। रोगी बोलता है, डॉक्टर साहब मैं ठीक तो हो जाऊंगा? डॉक्टर बोलता है, हाँ क्यों नहीं, तुम समय पर दवाई खाओगे, आराम करोगे तो जल्दी ठीक हो जाओगे। रोगी बोलता है, जैसा आप कहेंगे डॉक्टर साहब मैं वैसा ही करूंगा। डॉक्टर बोलता है, ये लो दवाई, सुबह शाम को पानी के साथ लेना, मसालेदार और तली हुई चीजें मत खाना। रोगी बोलता है, ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक है, नेक्स्ट है दो मित्रों में परस्पर बातचीत। अब वो किसी भी टॉपिक पे, अगर आपको टॉपिक दिया गया है तो उस टॉपिक से संबंधित बात करेंगे, अगर आपको टॉपिक नहीं दिया हुआ तो आप अपने हिसाब से बात करेंगे, लेकिन वो इंटरेस्टिंग होना चाहिए और थोड़ा सा सही होना चाहिए। ठीक है, रवि बोलता है अक्षय तुम कहाँ जा रहे हो? अक्षय बोलता है मित्र मैं आजकल आगरा में रह रहा हूँ, तुम कहाँ रहते हो? रवि बोलता है मैं दिल्ली में रह रहा हूँ। अक्षय बोलता है तुम किस विद्यालय में पढ़ते हो? रवि बोलता है मित्र मैं केंद्रीय विद्यालय में पढ़ता हूँ। अक्षय, रवि तुम खेल के मैदान में जाते हो? रवि बोलता है मित्र मैं शाम को खेल के मैदान में जाता हूँ। अक्षय बोलता है मैं मुझे भी फुटबॉल खेलना अच्छा लगता है, क्या मैं आज तुम्हारे साथ चलूं? रवि बोलता है हाँ हाँ क्यों नहीं, चलो हम सब साथ में खेलते हैं। नेक्स्ट है बढ़ती हुई महंगाई के विषय में पूनम और कुसुम के बीच संवाद। पूनम बोलती है कुसुम क्या तुमने आज का अखबार पढ़ा? कुसुम, हाँ बढ़ती हुई महंगाई तो दिल्ली वालों का जीना हराम कर रही है। पूनम, अरे तुमने पढ़ा दूध की कीमत में और ऑटो रिक्शा के किराए में कितनी बढ़ोतरी हो गई है। कुसुम बोलती सरकार आम जनता को मूर्ख समझती है, पेट्रोल के दाम घटाकर रोजमर्रा की चीजों को के दाम बढ़ा रही है। पूनम बोलती है बेचारे गरीब बच्चों का क्या होगा, जो थोड़ी दूर थोड़ा बहुत दूध उनके नसीब में होता था वह भी उन्हें अब नहीं मिल रहा है। कुसुम बोलती है जब भी महंगाई बढ़ती है ज्यादा असर निम्न वर्ग और मध्यम वर्ग पर पड़ता है, अमीर लोगों पर इसका कोई असर नहीं पड़ता। पूनम, नहीं ऐसी बात नहीं है, असर उन पर भी होता है, पर आय अधिक होने से उन पर महंगाई की मार का असर उतना नहीं होता जितना गरीबों पर होता है। नेक्स्ट है कुसुम बोलती है ऑटो ऑटो वाले पहले भी मनमानी करते थे अब भी करेंगे, लेकिन सरकार को रोजमर्रा की चीजों के दाम ज्यादा नहीं बढ़ाने चाहिए। पूनम बोलती है हाँ मैं तुम्हारी बात से बिल्कुल सहमत हूँ, इधर सरकार गरीबी हटाओ के नारे लगाती है कुसुम, उधर महंगाई बढ़ती जाती है, ऐसे में आम जनता करे भी तो करे क्या। कुसुम बोल बोलती है हालात यही रहे तो आम आदमी का दिल्ली में रहना भी मुश्किल हो जाएगा। पूनम बोलती है हाँ बिल्कुल सही कह रही हो, अच्छा मैं चलती हूँ, बसों की बच्चों की बस का समय हो गया है। कुसुम बोलती है ठीक है। तो इस तरह से हमने कुछ उदाहरण देखे कि कि परस्पर दो व्यक्तियों के बीच में आपसी बातचीत क्या हो रही है, क्या संवाद हो रहा है। तो इससे आपने जाना होगा कि हमारे सेंटेंस बिल्कुल सिंपल हैं जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, इसमें कोई बड़ा चढ़ाकर चीज़ें नहीं लिखनी है। और अगर आपको टॉपिक नहीं दिया जा रहा तो आप अपनी मर्जी से टॉपिक बना सकते हैं और आपके दिमाग में ऐसी बहुत सारी चीज़ें होंगी जो हमारे डेली व्यवहार में काम आती हैं। तो आशा करती हूँ आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। Thank you so much.